IPL 2021 के 36वें मैच में जीत दर्ज करके टॉप 4 में पहुंचने का सपना देख रही संजू सैमसन की Rajasthan Royals को ऋषभ पंत की दिल्ली कैपिटल्स ने बुरी तरह से धाराशाही कर दिया। लेकिन संजू सैमसन को मैच हारने के साथ साथ एक और करारा झटका लग गया है, जिसकी चपेट में संजू के साथ साथ पूरी Rajasthan Royals की टीम आ गई है। जी हां दोस्तों, Rajasthan Royals की पूरी टीम को अपने कप्तान की गलती का खामियाजा भुगतना पड़ा है और आने वाले समय में Rajasthan Royals को इसकी बड़ी कीमत चुकानी पड़ सकती है। दोस्तों, अगर आप जानना चाहते हैं कि आखिर संजू सैमसन और Rajasthan Royals को कौन सी बड़ी गलती की सजा मिली है तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना भी बिल्कुल ना भूलिएगा। दोस्तों, जैसा कि हमने आपको बताया कि ऋषभ पंत की दिल्ली कैपिटल्स ने Rajasthan Royals को बुरी तरह से पटक दिया और बाद में बल्लेबाजी करते हुए दिल्ली कैपिटल्स के 155 रनों के लक्ष्य को भी राजस्थान की टीम हासिल नहीं कर सकी और कप्तान संजू सैमसन के 53 गेंदों में 70 रन की पारी के बावजूद 33 रनों से दिल्ली कैपिटल्स के सामने मैच हार गई। लेकिन इस मैच के ठीक बाद संजू सैमसन को 24 लाख का बड़ा नुकसान हो गया है। जी हाँ दोस्तों, ये बड़ी खबर हम आपको सबसे पहले क्रिकेट सूत्रा पर बता रहे हैं कि Rajasthan Royals के कप्तान संजू सैमसन पर लगातार दूसरे मैच में धीमे ओवर रेट के चलते 24 लाख रुपए का भारी भरकम जुर्माना लगाया गया है और उनके साथ साथ फील्ड पर उतरने वाली पूरी Rajasthan Royals की टीम के खिलाड़ियों से 6 लाख रुपए या फिर 25% मैच फीस वसूली गई है। आपको बता दें कि इस आईपीएल में ये पहली बार नहीं है जब Sanju Samson slow over rate की वजह से सजा पाए हैं। इससे पहले आईपीएल पार्ट 2 के पहले मैच में भी धीमे ओवर रेट के चलते संजू सैमसन पर 12 लाख रुपए का जुर्माना लगाया गया था और अब ये उनकी लगातार दूसरी गलती है जिसकी उन्हें सजा दी गई है। लेकिन पैसों के साथ साथ Rajasthan Royals के लिए परेशानी यह है कि अगर संजू सैमसन एक बार और ये गलती दोहराते हैं तो उन पर एक मैच का बैन भी लगाया जा सकता है। जी हां दोस्तों, अगर संजू सैमसन से एक बार और धीमे ओवर रेट की ये चूक हो जाती है तो Rajasthan Royals के प्लेऑफ में पहुंचने का सपना टूट सकता है और उनके बेस्ट बल्लेबाज और कप्तान पर एक मैच का बैन भी लग सकता है। ऐसे में रॉयल्स को अब अपना हर कदम फूक फूक कर रखना होगा और समय से अपने ओवर खत्म करने होंगे, वरना उन्हें ऐसा झटका लगेगा कि उनके प्लेऑफ में पहुंचने की सारी उम्मीदें तहस नहस हो जाएंगी। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है Rajasthan Royals अपने 20 ओवर पूरे करने में इतना समय क्यों लगा देती है? हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर अपनी राय जरूर बताइएगा। क्रिकेट सूत्रा को आपने अगर अभी तक यूट्यूब पर सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही में नोटिफिकेशन की घंटी को भी जरूर बजाइए। हमारे वीडियोस को लगातार शेयर कीजिए और क्रिकेट जगत की हर अपडेट के लिए बने रहिए क्रिकेट सूत्रा के साथ।